नमस्कार दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग बेहतर होंगे। दोस्तों आज से हम हमारे इस ऑनलाइन यूट्यूब चैनल के माध्यम से MPGK की स्पेशल क्वेश्चन सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं, जिसमें हम रोजाना अलग-अलग पार्ट के माध्यम से 25 क्वेश्चंस पे डिस्कस करने वाले हैं। ये सभी क्वेश्चंस MPGK से संबंधित होंगे और इसके रोजाना एक-एक पार्ट हम लोग अपलोड करने वाले हैं। इसमें आपको क्वेश्चन के सही उत्तर को बताने के साथ-साथ उस उत्तर के आसपास के कुछ फैक्ट पर भी हम डिस्कस करेंगे, ताकि यदि उससे संबंधित कोई क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ जाता है तो आप उसको हल कर पाएं। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज के पहले पार्ट को, जिसमें हम पहले 25 क्वेश्चंस पे डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहला क्वेश्चन है आपका प्रश्न एक, क्रिस्टल IT park कहाँ है? जब आप क्रिस्टल IT park की बात करते हैं तो आपका उत्तर होता है Indore. Crystal IT park Indore में है। लेकिन एक बात और याद रखना है कि ये पार्क जो 2004 से स्टार्ट हुआ था, इसके बाद से एमपी में, इंदौर में IT के क्षेत्र में बहुत ज़्यादा तरक्की हुई है। सरकार ने इस क्षेत्र में काफ़ी काम किया है। वर्तमान में 70% IT कंपनियां जो हैं, 70% IT company जो है मध्य प्रदेश की, वो अभी इंदौर में कार्यरत हैं। और इंदौर में आज लगभग 3000 करोड़ सालाना का लगभग IT का कारोबार स्थापित हो चुका है। IT park, crystal IT park जो है वो बना 2018 में। इसकी बिल्डिंग के पास में ही अतुल्य IT park बना है और तीसरे IT park बनाने का काम भी अभी जारी है। इसका मतलब ये है कि मध्य प्रदेश के इंदौर में अभी तीसरे IT park का काम चल रहा है, दो पार्क ऑलरेडी हैं। तो अगर क्रिस्टल IT park की जगह पर आपको क्वेश्चन दे दिया जाता है अतुल्य IT park कहाँ है, तो याद रखेंगे कि ये भी इंदौर में ही है। जो क्रिस्टल IT park की बिल्डिंग है उसके जस्ट पड़ोस में इसकी बिल्डिंग बना दी गई है। तो दोस्तों देखो, पहला, दूसरा और तीसरा IT park अभी निर्माणाधीन है। इस प्रकार से आपको एक ही कैंपस में अलग-अलग IT park दिख रहे हैं। इसका मतलब एक संकुल जो है IT park का वो यहां पर बना दिया जा रहा है और यह एक सेज आधारित व्यवस्था हो गई। IT के क्षेत्र में ये स्पेशल इकोनॉमिक जोन बन गया है, जहां पर हम बोल सकते हैं कि IT related बड़ी-बड़ी कंपनियां स्थापित हो चुकी हैं। इन्हीं सब चीजों के कारण आज आप बात करें तो हैदराबाद, पुणे, बेंगलोर, ये जो अग्रणी शहर हैं IT के क्षेत्र में, इनके बाद अब इंदौर जो है वो भी एक अग्रणी रूप से दिखाई पड़ रहा है। मतलब इंदौर में भी IT के क्षेत्र में अब संभावनाएं व्यापक हो गई हैं। इंदौर IT के क्षेत्र में निवेश का एक इंपॉर्टेंट हब बनता जा रहा है, ये आपको ध्यान रखना है। ठीक है, तो यहाँ ये आपकी IT park के अलावा और भी जो इंफॉर्मेशन थी वो मैंने आपको यहाँ बताई। एक बात और याद रखना है कि IT के बिजनेस में यदि हम बात करें तो क्रिस्टल IT park में लगभग 14 कंपनियां और अतुल्य IT park में लगभग 27 कंपनियां वर्तमान में कार्यरत हैं। और तीसरा पार्क जब बन जाएगा तो इसमें भी कई नई कंपनी आ जाएंगी, जिसके माध्यम से मध्य प्रदेश में रोजगार के अवसर भी खुल रहे हैं, इकोनॉमी को भी बूस्ट मिल रहा है और इंदौर देश में एक IT hub के रूप में बनता जा रहा है। ठीक है दोस्तों, दूसरे क्वेश्चन की बात करें तो सिक्योरिटी पेपर मिल कहाँ है? सिक्योरिटी पेपर मिल होशंगाबाद में है। यहाँ नोट छापने का जो कागज होता है, नोट छापने का कागज जो होता है वो यहाँ बनाया जाता है। कहाँ? सिक्योरिटी पेपर मिल होशंगाबाद में। इस पेपर मिल की स्थापना 1962 में हुई थी और 20 मार्च 1967 में तात्कालिक प्रधानमंत्री मोरारजी देसाई ने, क्या नाम था? मोरारजी देसाई जब तत्कालिक प्रधानमंत्री थे तो उन्होंने इसका उद्घाटन किया था। और 20 नवंबर 1967 सबसे पहले मध्य प्रदेश में नोट छापने का कागज बनना स्टार्ट हुआ था। ये तीनों डेट आप लोग याद रखिएगा कि 1962 में नोट छापने के कागज का कारखाना होशंगाबाद में स्थापित हुआ था, जिसको सिक्योरिटी पेपर मिल कहा जाता है। यहाँ 20 मार्च 1967 में मोरारजी देसाई ने इस कारखाने का उद्घाटन किया था और 20 नवंबर 1967 से यहाँ पर कागज बनना स्टार्ट हुआ था नोट छापने के लिए। दूसरी बात यह थी कि ये एक ऐसा संस्थान है जो सीधे केंद्र सरकार के अंडर में है और वित्त मंत्रालय जो है वो इसको देखता है। तो केंद्र सरकार वित्त मंत्रालय के अधीन एक संस्थान है, याद रखना है। कौन सा संस्थान? सिक्योरिटी पेपर मिल, जो होशंगाबाद में है। ठीक है दोस्तों, अगर आप देवास की बात करते हैं तो देवास में नोट छापने का कारखाना है। नोट छापने का कारखाना कहाँ है? देवास में। और होशंगाबाद में क्या है? नोट छापने के कागज का कारखाना है होशंगाबाद में, जिसको सिक्योरिटी पेपर मिल कहते हैं। और देवास में बैंक नोट प्रेस है। ठीक है, और गुना की यदि हम बात करते हैं तो गुना में फर्टिलाइजर का कारखाना है। काय का? फर्टिलाइजर का कारखाना कहाँ है? गुना में है, याद रखना है। लेकिन इसका उत्तर क्या है? सिक्योरिटी पेपर मिल कहाँ है? तो होशंगाबाद में है। तीसरा प्रश्न है, भारत हेवी इलेक्ट्रिकल के नाम से जाना जाता है। तो याद रखना है, जो भारी विद्युत उद्योग होते हैं वो भारत हेवी इलेक्ट्रिकल्स के नाम से जाना जाता है। ठीक है, हमारे यहाँ भोपाल में है, हमारे यहाँ कहाँ? भोपाल में है, जिसको हम कहते हैं भेल। ठीक है, और ये सार्वजनिक क्षेत्र की एक बड़ी कंपनी है, यह हम बोल सकते हैं सबसे बड़ी इंजीनियरिंग कंपनी है, जहां पर हम बोल सकते हैं कि 150 से ज्यादा उत्पाद तैयार किए जाते हैं। और इसकी स्थापना हुई थी 1964 में। कब हुई थी इसकी स्थापना? 1964 में इसकी स्थापना की गई थी। लेकिन इसका मुख्यालय कहाँ है अगर ये पूछा जाता है तो याद रखेंगे नई दिल्ली में। नई दिल्ली में इसका मुख्यालय है, ये भी आपको ध्यान रखना है। इस कारखाने में 150 से ज्यादा, इस मतलब भेल जो है आपका वो 150 से ज्यादा प्रोडक्ट पे काम करता है। मध्य प्रदेश में कहाँ है? भोपाल में है, याद रखना है। क्लियर? तो भारत हेवी इलेक्ट्रिकल्स के नाम से जाना जाता है क्या? तो भारी विद्युत उपकरण जो है वो इसके लिए जाने जाते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, चिप बोर्ड कारखाना कहाँ है? तो याद रखेंगे चिप बोर्ड कारखाना जो है वो इटारसी में है, इसका उत्तर यही है। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न है, औषधि उद्योग की मध्य प्रदेश में कितनी इकाइयां कार्यरत हैं? तो याद रखना है कि औषधि उद्योग की मध्य प्रदेश में 26 इकाइयां कार्यरत हैं, ये भी आप लोग ध्यान रखिएगा।
अगला क्वेश्चन है जिसमें हम लोगों को सुमेलित करना है, जोड़ी मिलाना है। तो भी देखे जाते हैं तो इसमें हम लोग दो चीजें समझेंगे। एक तो ये कि चारों ऑप्शंस को ले,
इंपॉर्टेंट चीज क्या है, और दूसरा है कि ये किस प्रकार से जोड़।
तो पहले हम लोग इन पे काम करते हैं, फिर हम इस नंबर एक पे जाएंगे। पहला है कि जरूर जरी के बटुए कहाँ बनते हैं। तो दोस्तों याद रखना है कि जरी के जो बटुए हैं वो बनते हैं भोपाल। भोपाल इसके लिए प्रसिद्ध है। तो ए के साथ हमने किसको जोड़ दिया, तीन को। तो याद रखना ए के साथ किसकी जोड़ी बन रही है, तीन की, मतलब जरी के बटुए भोपाल में। इसके बारे में
ध्यान रखिएगा, लॉकडाउन में जो हमको दिखाई पड़ रहा है, बैतूल जो है आपका, बैतूल में एक गांव है जिसका नाम है टिगरिया। ये बैतूल का जो टिगरिया गांव है ये हस्तशिल्प की, की दृष्टि से बहुत ज़्यादा आगे है। यहाँ पर जरी का जो काम होता है ये व्यापक तौर पर हो रहा है और यहाँ पर महत्वपूर्ण तौर पर जरी के जो बटुए हैं
पर भी बनाया जा रहा है। और यहाँ से केवल देश में ही नहीं बल्कि विदेशों में भी इसकी बहुत ज्यादा डिमांड है, याद रखना है। तो
टिगरिया गांव है वो भी हस्तशिल्प की दृष्टि से अग्रणी है, लेकिन यहाँ पर बैतूल नहीं है, तो इसका उत्तर क्या है, भोपाल है। ठीक है, भैरवगढ़ के प्रिंट, ये भैरवगढ़ के प्रिंट कहाँ होंगे? तो याद रखना उज्जैन में। भैरवगढ़ के प्रिंट जो है वो उज्जैन में होते हैं, मतलब उज्जैन के से कुछ दूर शिप्रा नदी के किनारे पर। कौन सी नदी के किनारे पर? शिप्रा के किनारे पर एक जगह है जिसका नाम है भैरवगढ़। जो भैरवगढ़ जगह है यहाँ पर एक विशेष प्रकार की प्रिंटिंग का काम चलता है जो लगभग 500 साल पुराना काम है। हमारे देश में ये प्रिंटिंग का जो काम है ये 500 साल पुराना प्रिंटिंग का काम है, जहां पर जो प्रिंटिंग का काम चलता है उसको बोलते हैं बाटक प्रिंट। क्या कहते हैं? बाटक प्रिंट। मतलब भैरवगढ़ उज्जैन शिप्रा के किनारे पर जो जगह है वहां पर पिछले 500 सालों से बाटक प्रिंटिंग की एक कला चल रही, जिसमें जिसमें क्या होता है, मोम के माध्यम से, मोम जो होता है उस पर अलग-अलग पत्तियां, फूल, रंग बिरंगी चीजें उकेरी जाती हैं और फिर उसको कपड़े पे छापा जाता है। तो इस प्रकार से जो कला होती है उसको बाटक कला का नाम कहते हैं, जिसमें मोम की सहायता से कपड़े पे बेहतरीन प्रिंटिंग की जाती है और ये एक नेचुरल प्रोसेस के तहत भी आता है। तो याद रखना है कि भैरवगढ़ जो है, भैरवगढ़ के प्रिंट ये उज्जैन से संबंधित है, जो क्षिप्रा के किनारे पर है, जहां पर बाटक प्रिंटिंग का काम होता है। मोम की सहायता से कपड़े पर रंगीन फूल पत्तियां उकेरे जाते हैं और ये 500 साल पुराना हमारा एक प्रिंटिंग का काम चल रहा है। नेक्स्ट है बाघ की हस्तशिल्प। देखो बाघ की हस्तशिल्प कहाँ होती है, तो ध्यान रखना है धार में। धार जो है वो बाघ के हस्तशिल्प के लिए प्रसिद्ध है। देखो यहाँ पर ए का तीसरा था और बी का हो गया फर्स्ट, तो बी के साथ क्या लगा देंगे अपन लोग, बी के आगे लगा देंगे एक। ठीक है, तो तीसरे की बात करते हैं सी की, तो बाघ की हस्तशिल्प कहाँ है, तो ये धार में है। याद रखना है कि धार जिला जो है वहां पर बाघ नामक एक गांव है। क्या नाम है? बाघ। यहां पर बहुत सालों से एक प्रिंटिंग का काम चल रहा है जो पूरी तरीके से इको फ्रेंडली प्रिंटिंग है। इको फ्रेंडली प्रिंटिंग का काम है ये पूरी तरीके से, याद रखना है। कहाँ होता है ये?
धार के बाग में। यहाँ लगभग एक हज़ार से ज्यादा कारीगर हैं जो इस प्रिंटिंग का काम करते हैं और ये ठप्पा प्रिंटिंग है। क्या है? ठप्पा प्रिंटिंग की तरह काम करती है। कौन सी प्रिंटिंग? बाघ की प्रिंट कला। ठीक है, एक हज़ार से ज्यादा कारीगर हैं। और, और ये जो बाघ की प्रिंटिंग का काम होता है ये विशेष तौर पर गर्मी के मौसम में होता है। कब होता है ये? कि गर्मी के मौसम में किया जाता है, क्योंकि इस मौसम में आपको नमी नहीं रहती। तो ये बाघ की प्रिंटिंग का जो काम होता है वो ठप्पा प्रणाली है, जिसके माध्यम से कपड़े पर ठप्पा लगाकर प्रिंटिंग की जाती है और गर्मी के मौसम में की जाती है विशेष तौर पर। क्यों? क्योंकि गर्मी के मौसम में नमी नहीं रहती, सूखा रहता है, ड्राइनेस रहती है, जिसके कारण कपड़े पर प्रिंटिंग बहुत बेहतर तरीके से हो जाती है। इसमें क्या होता है दोस्तों, कपास का कपड़ा लिया जाता है और कपास के कपड़े पे, याद रखना है, इसमें क्या करते हैं, कपास का कपड़ा लिया जाता है और कपास के कपड़े पे प्राकृतिक विधि से ये ठप्पा लगाकर प्रिंट को उकेरा जाता है, याद रखना है आपको। ठीक है, तो इसमें कपास का प्रयोग होता है, इको फ्रेंडली कलर का प्रयोग होता है। एक हजार से ज्यादा कारीगर जो है वो इसमें लगे होते हैं। लेकिन समस्या ये है कि काफी समय से लॉकडाउन के चलते इन लोगों का ये जो माल है वो नहीं बिक पा रहा है, तो ये समस्या में है, इनको, यहाँ के लोगों को, कारीगरों को आर्थिक रूप से समस्याएं झेलना पड़ रही हैं लॉकडाउन के कारण। क्योंकि जो बाग की प्रिंटिंग है ये इतनी लुभावनी होती है, इतनी आकर्षक होती है कि केवल देश नहीं विदेशों में भी इसकी बहुत डिमांड है, है ना। एक सर्वे में पता चला कि लॉकडाउन में यहाँ के लोगों को बहुत सारी प्रॉब्लम झेलने को मिली है। लेकिन याद रखिएगा बाकी जो हस्तशिल्प प्रिंटिंग है वो कहाँ है? धार में है। लास्ट बचता चंदेरी डी। तो चंदेरी की साड़ियां कहाँ होती हैं? अशोकनगर में। अशोकनगर में चंदेरी नाम की जगह है। जो चंदेरी है वो आप याद रखें कि एक बहुत पुराना शहर है, वैदिक काल से इसको हम लोग देखते हैं। और चंदेरी की जो साड़ियां हैं ये भी वैदिक काल से ही चली आ रही, एक बहुत पुरानी परंपरा के अनुसार हमारे यहाँ पर ये साड़ी देखने को मिलती हैं। और ये मध्य प्रदेश में आकर्षक साड़ियां हैं जो कि हम बात करें जीआई टैग प्राप्त कर चुकी है मध्य प्रदेश का। ज्योग्राफिकल आइडेंटिटी जो है उनको दे दी गई है। ये वैश्विक स्तर पर एक प्रतीक बन गई है कि जब भी चंदेरी साड़ी का नाम लिया जाता है तो अशोकनगर के चंदेरी को याद किया जाता है। यदि चंदेरी साड़ी के हम लोग विकास की बात करें तो 1890 से इसके विकास को बहुत ज़्यादा प्रोत्साहन मिला है अंग्रेजी काल से ही। और वर्तमान में यदि हम देखते हैं तो इसमें तीन प्रकार का ये ये फैब्रिक बनाते हैं, जिसमें एक प्योर सिल्क होता है। क्या होता है? एक प्योर सिल्क बनाते हैं। दूसरा ये बनाते हैं चंदेरी कॉटन। क्या बनाते हैं? दूसरा चंदेरी कॉटन बनाते हैं। और तीसरा बनाते हैं सिल्क कॉटन। तो याद रखें कि तीन प्रकार का ये माल तैयार करते हैं फैब्रिक। क्या करते हैं? प्योर सिल्क, चंदेरी कॉटन और सिल्क कॉटन, तीन चीजें यहाँ पर ये उत्पाद बनाते हैं। कहाँ? चंदेरी में। तो चंदेरी साड़ी हमारे वैदिक काल से प्रचलित एक पूरी व्यवस्था है जो चंदेरी अशोकनगर में होता है। तो यहाँ देखो कि ए के साथ आपने मिलाया तीन को, तो ए के साथ मिल रहा है आपका तीन, ठीक है। बी के साथ मिलाया आपने एक को, तो बी के साथ मिल रहा है आपका एक। सी के साथ मिलाया आपने किसको, सी के साथ मिलाया आपने दो को, तो सी के साथ मिल रहा है यहाँ पर दो, और डी के साथ मिलाया आपने चार को, तो डी के साथ मिल रहा है यहाँ पर चार। इसका मतलब उत्तर आपका क्या हो जाएगा, ए। क्लियर? इस प्रकार से इसको सॉल्व करेंगे उत्तर को। साथ ही साथ अगर जो मैंने एक्स्ट्रा फैक्ट बताए वो आप ध्यान रख लीजिएगा, ऐसा हुआ तो आप इसको और भी आ, देख सकते हैं कि कहां पर क्या है। ठीक, चौथा प्रश्न है, मध्य प्रदेश में 2011 की अंतिम जनगणना के अनुसार जनसंख्या की दृष्टि से कौन सा जिला प्रथम है? तो सबसे ज्यादा जनसंख्या कहाँ है? तो याद रखेंगे सबसे ज्यादा जनसंख्या वाला जो जिला है आपका वो है इंदौर। इंदौर में सबसे ज्यादा जनसंख्या है मध्य प्रदेश में। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न है, मध्य प्रदेश का कुल क्षेत्रफल भारत के क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत है? जब ये प्रश्न आता है कि मध्य प्रदेश का कुल क्षेत्रफल भारत के कुल क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत है, तो याद रखना नौ दशमलव अड़तीस प्रतिशत। कितना प्रतिशत है? नौ दशमलव अड़तीस प्रतिशत। याद रखें बत्तीस सत्यासी दो सौ तिरसठ किलोमीटर स्क्वायर ये आपका भारत का क्षेत्रफल है। कितना? बत्तीस सतासी दो सौ तिरसठ किलोमीटर स्क्वायर। ठीक है, और मध्य प्रदेश का क्षेत्रफल है तीस बयासी बावन किलोमीटर स्क्वायर, ये एमपी का क्षेत्रफल है। तो एमपी का जो क्षेत्रफल है वो देश के कुल क्षेत्रफल का कितना परसेंट है? 9.38% है, ये आप लोगों को ध्यान रखना है। ओके, नेक्स्ट प्रश्न है, जनगणना 2011 के अंतिम आंकड़ों के अनुसार मध्य प्रदेश की जनसंख्या देश की कुल जनसंख्या का कितना प्रतिशत है? तो याद रखना है 6 प्रतिशत। मध्य प्रदेश में देश की कुल जनसंख्या का लगभग 6% निवास करता है। 2011 की जनगणना के अनुसार मध्य प्रदेश की जनसंख्या लगभग इतनी करोड़ है, 7.26 करोड़ के आसपास है। जो देश की कुल जनसंख्या 2011 के आंकड़ों के अनुसार जो 121 करोड़ थी उसका लगभग बात करें तो 6% के आसपास आता है। तो 6% जनसंख्या है मध्य प्रदेश की, जबकि विश्व की लगभग 7.5% जनसंख्या कहाँ है? भारत में है। याद रखें कि भारत में विश्व का 2.4% क्षेत्रफल है। विश्व का कुल क्षेत्रफल का कितना? 2.4% भारत में, लेकिन लगभग 17.5% जनसंख्या निवास करती है भारत में। वहीं भारत के कुल क्षेत्रफल का 9.38% क्षेत्रफल मध्य प्रदेश में है, लेकिन मध्य प्रदेश की 6% जनसंख्या जो है वो भारत की कुल जनसंख्या का है, याद रखना है आपको। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न है आपका जिसमें हम लोग बात करते हैं प्रश्न नंबर 10, जनसंख्या के आधार पर मध्य प्रदेश देश में कौन से क्रम का बड़ा प्रदेश है? याद रखें मध्य प्रदेश जो है वो पांचवें क्रम का है। कौन से नंबर पे आता है मध्य प्रदेश? पांचवें नंबर का है। छठा यहां पर लिखा था, मैंने इसको काट के करेक्शन किया है। क्यों? क्योंकि आप याद रखें कि 2 जून 2014 को आंध्र प्रदेश से तेलंगाना अलग हो गया था। तो आंध्र प्रदेश जो है पहले एक राज्य हमारे यहाँ जो था, इससे तेलंगाना अलग हो गया था। तेलंगाना जब अलग हुआ था तो इसको हमारे देश का उनतीसवें नंबर का राज्य माना गया था, ठीक है। तो तेलंगाना के अलग होने के बाद आंध्र प्रदेश की पॉपुलेशन विभाजित हो गई। आंध्र प्रदेश पहले पांचवें स्थान पर था, तो आंध्र प्रदेश की पॉपुलेशन जब विभाजित हो गई तो आंध्र प्रदेश और तेलंगाना दोनों नीचे हो गए हैं और मध्य प्रदेश आ गया है पांचवें नंबर पे। तो मध्य प्रदेश कौन से नंबर का है? तो पांचवें नंबर का राज्य है जनसंख्या की दृष्टि से मध्य प्रदेश, ये याद रखना है, ठीक है। संपूर्ण देश में जनसंख्या की वृद्धि का प्रतिशत 2011 की जनगणना के अनुसार सत्रह दशमलव चौसठ रहा, तो मध्य प्रदेश में कितना रहा? अगर हमारे देश में पूरे 10 वर्षों में जो जनगणना होती है, इस जनगणना में 2001 से 2011 तक जो प्रतिशत है बढ़ने का वो 17.64 था, तो मध्य प्रदेश में कितना था अगर ये पूछा जाता है तो आप लोग बताएंगे कि मध्य प्रदेश में था 20.30 प्रतिशत। मध्य प्रदेश की जो जनसंख्या है वो 2001 से 2011 के इन 10 वर्षों में कितनी गति से बढ़ी है? तो 20.30 प्रतिवर्ष की गति से बढ़ी है इन 10 सालों में मध्य प्रदेश की जनसंख्या। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जनगणना 2011 के अनुसार मध्य प्रदेश में जनसंख्या का घनत्व कितना है? अगर ये पूछ लिया जाता है तो याद रखना है मध्य प्रदेश में जनसंख्या का घनत्व है 236 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर, है ना। जनसंख्या का घनत्व का क्या मतलब होता है दोस्तों? तो प्रति वर्ग किलोमीटर में, प्रति वर्ग किलोमीटर में रहने वाले लोगों की संख्या। जैसे मान लीजिए एक किलोमीटर इधर और एक किलोमीटर इधर, ये जो आपका एक वर्ग किलोमीटर का एरिया बना है, इस एक वर्ग किलोमीटर के एरिया में कितने लोग रहते हैं, उन लोगों की संख्या को हम क्या बोलेंगे? उस क्षेत्र का जन घनत्व, डेंसिटी ऑफ पॉपुलेशन जिसको कहते हैं। तो मध्य प्रदेश में 2011 की जनगणना के आंकड़ों में क्या बताया गया था कि 236 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर मध्य प्रदेश में रहते हैं, याद रखना है। क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा जिला कौन सा है? अगर ये याद रखना है तो बताएंगे क्षेत्रफल की दृष्टि से मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा जिला आता है छिंदवाड़ा, ठीक है। प्रदेश का सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला जिला कौन सा, ये पूछा जाता है तो याद रखना है कि भोपाल जो है वो सबसे ज्यादा जनघनत्व वाला इलाका है। भोपाल का आकार छोटा है, इसीलिए घनी बस्ती बसी हुई है, राजधानी है, विकास के जो आयाम है वो भी यहाँ पर आपको दिखाई पड़ते हैं। तो कई सारे ऐसे कारण हैं जिसके चलते मध्य प्रदेश में जनघनत्व भोपाल में सबसे ज्यादा है। भोपाल का जनसंख्या घनत्व कितना अगर ये पूछा जाता है तो याद रखना है 855 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर रहते हैं भोपाल में। देखो कितनी भीड़ दिखाई पड़ती है, इतना ज्यादा जनघनत्व है भोपाल में, 855 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर भोपाल में निवास करते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है 2011 की जनगणना के अंतिम आंकड़ों के अनुसार मध्य प्रदेश में साक्षरता का प्रतिशत कितना है? तो मध्य प्रदेश में साक्षरता का प्रतिशत अगर पूछ लेता है तो आपको बताना है कि मध्य प्रदेश में 69.3 परसेंट साक्षरता की दर है। यदि हम बात कर लेते हैं भारत की साक्षरता, तो भारत में 72.99 परसेंट साक्षरता है। अप्रोक्स आप इसको लगा सकते हैं तिहत्तर प्रतिशत साक्षरता है भारत में, जबकि मध्य प्रदेश में साक्षरता का दर 69.3 परसेंट के आसपास है। अगला क्वेश्चन है कि मध्य प्रदेश में 2011 के जनगणना के अंतिम आंकड़े के अनुसार सर्वाधिक साक्षर जिला कौन सा है? तो सर्वाधिक साक्षर जिला कौन सा ये पूछा जाएगा, तो आपके ऑप्शन में जो चार ऑप्शन दिख रहे हैं इसमें से सबसे ज्यादा साक्षर जिला आपका होता है जबलपुर। याद रखना है कि मध्य प्रदेश का जबलपुर सबसे ज्यादा साक्षर जिला है मध्य प्रदेश में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जनगणना 2011 के अंतिम आंकड़ों के अनुसार मध्य प्रदेश में सबसे कम साक्षर जिला कौन सा है? तो अलीराजपुर जो है वो सबसे कम साक्षर जिला है। सबसे ज्यादा साक्षर जिला जबलपुर है, तो सबसे कम साक्षर जिला मध्य प्रदेश में जो है वो अलीराजपुर है, याद रखेंगे। जनगणना 2011 के अंतिम आंकड़ों के अनुसार साक्षरता की दृष्टि से मध्य प्रदेश में देश का कौन सा स्थान है? तो साक्षरता की दृष्टि से मध्य प्रदेश का देश में 21वां स्थान है। इसका मतलब ये कि हमारी स्थिति दयनीय है। केरला जो है, केरल की यदि हम बात करते हैं तो वह यदि टॉप पर है, तो हमारा मध्य प्रदेश जो है वो साक्षरता की दृष्टि से दयनीय स्थिति है, साक्षरता बहुत ज़्यादा कम है। मतलब यह है कि आवश्यक सुधार जो है जो सरकार कर रही है उसकी पहुंच, उसका जो, जो बोल सकते हैं परिणाम जो है वो हमको नहीं दिख रहा है, या फिर कहीं ना कहीं कार्यान्वयन जो है वो ठीक से नहीं हो पा रहा है। शायद इसीलिए मध्य प्रदेश में साक्षरता की स्थिति बहुत दयनीय है। निसंदेह ये बताता है कि इस क्षेत्र में काफ़ी काम किया जाना भी बाकी है। नेक्स्ट बात करते हैं जनगणना 2011 के अंतिम आंकड़ों में मध्य प्रदेश के कौन से जिले में सर्वाधिक स्त्री पुरुष का अनुपात है? सर्वाधिक स्त्री पुरुष का अनुपात मध्य प्रदेश के कौन से जिले में है? तो याद रखना है सर्वाधिक स्त्री पुरुष का अनुपात जो है वो मध्य प्रदेश के बालाघाट जिले में है। मतलब लिंगानुपात जो है हमारे यहाँ सबसे ज्यादा वो बालाघाट
एक हजार से ज्यादा यहाँ है, याद
लिंगानुपात, ठीक है। तो मध्य प्रदेश में सबसे ज्यादा लिंगानुपात वाला जिला जो है वो बालाघाट में है, ये याद रखना, ठीक है।
जनगणना 2011 के अंतिम आंकड़ों के अनुसार
कम लिंगानुपात कहाँ मिलता है? अगर ये क्वेश्चन आता है तो याद रखें भिंड में सबसे कम लिंगानुपात है। भिंड में बहुत दयनीय स्थिति है यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर पुरुषों की अपेक्षा लिंगानुपात क्या होता है? पुरुषों की अपेक्षा महिलाओं की संख्या, जैसे कितने पुरुष हैं तो 1000 पुरुषों पर कितनी महिलाएं हैं उसको हम क्या बोलेंगे? लिंगानुपात कहेंगे। तो यहाँ पर यदि बात करते हैं तो हमारे भिंड में ये दयनीय स्थिति है, जबकि बालाघाट में स्थिति बहुत बेहतर है। 2011 की जनगणना के अनुसार कितनी प्रतिशत जनसंख्या ग्रामीण क्षेत्रों में निवास करती है? एक अच्छा प्रश्न है कि मध्य प्रदेश में ग्रामीण, ग्रामीण जनसंख्या का प्रतिशत कितना है, तो याद रखना लगभग 72.37% पॉपुलेशन जो है एमपी की आज भी गांव में रहती है।
आज भी कहाँ रहती है? गांव में रहती है, याद रखना है। प्रदेश की इतनी बड़ी पॉपुलेशन जो सीधे तौर पर या आ, बोल सकते हैं किस पर डिपेंड करती है, कृषि इसका, पशुपालन इसका मुख्य पेशा होता है। ठीक है, नेक्स्ट है प्रदेश
सर्वाधिक नगरीय जनसंख्या कहाँ मिलती है? तो सबसे ज्यादा नगरीय जनसंख्या प्रतिशत वाला जो हमारे मध्य प्रदेश का जिला है वो भोपाल है। भोपाल जिसमें जनघनत्व ज्यादा है, जहां पर महिला साक्षरता भी सबसे ज्यादा हमारे यहाँ पर भोपाल में ज्यादा। याद रखें जब साक्षरता की बात करते हैं ज्यादा है इंदौर में, ठीक है। और महिला साक्षरता की यदि हम बात करते हैं तो भोपाल, भोपाल जो है वो महिला साक्षरता में ज्यादा है, ठीक है। और जब हम ओवरऑल साक्षरता की बात करते हैं तो नाम आता है जबलपुर का, है ना। साक्षरता की यदि हम कंप्लीट साक्षरता की बात कर लें तो नाम आता है किसका? जबलपुर का। जबलपुर जो है वो हमारे यहाँ सबसे ज्यादा साक्षर जिला है। तो ये तो साक्षरता की बात हो गई तीनों की। लेकिन यदि हम बात करते हैं तो सबसे ज्यादा नगरीय जनसंख्या कहाँ होती है? भोपाल में निवास करती है सबसे ज्यादा नगरीय जनसंख्या मध्य प्रदेश में। अगला प्रश्न है, मध्य प्रदेश में महिला साक्षरता कितनी है? तो मध्य प्रदेश में महिला साक्षरता की स्थिति बहुत दयनीय है, लगभग 59.24% के आसपास है महिला साक्षरता। यदि हम पुरुष साक्षरता की बात करते हैं तो पुरुष साक्षरता हमारे यहाँ काफी ज्यादा है, लेकिन महिला साक्षरता जो है वो 59.24% बहुत ही दयनीय स्थिति में है महिला साक्षरता की स्थिति। इसका मतलब ये है कि पुरुषों की यदि साक्षरता की बात करना है तो महिलाओं की साक्षरता बहुत कम है। तो यहाँ पर एक पक्षपात जो है वो दिखाई पड़ता है, असमानता दिखाई पड़ती है। इसका मतलब ये है कि कहीं ना कहीं महिला साक्षरता के क्षेत्र में और प्रयास करने की जरूरत है, योजनाओं का जो क्रियान्वयन है और बेहतर करने की जरूरत है, ताकि देश में जो संविधान एक समानता का आदर्श स्थापित करता है वो भी स्थापित हो सके, महिलाओं और पुरुषों की अपेक्षा जो आपको अंतर दिखाई पड़ता है उस अंतर को पाटा जा सके। ठीक है, अगला प्रश्न है, लास्ट प्रश्न है, सर्वाधिक ग्रामीण जनसंख्या प्रतिशत।
तो याद रखना है सर्वाधिक ग्रामीण जनसंख्या वाले जिले हैं डिंडोरी, अलीराजपुर और सीधी। ये तीन जिले जो हैं यहाँ पर आपको ग्रामीण जनसंख्या सबसे ज़्यादा देखने को मिलती है। शहरी जनसंख्या की बात की थी तो भोपाल का नाम आ रहा था ना, यहाँ पर डिंडोरी याद रखेंगे कि ये सबसे ज़्यादा ग्रामीण जनसंख्या वाले प्रतिशत हैं, प्रतिशत वाले जिले हैं हमारे मध्य प्रदेश में। तो ये 25 क्वेश्चंस एमपी में हम लोगों ने डिस्कस किए हैं। ठीक है, आप इन क्वेश्चंस के उत्तर को लिख लीजिएगा और इसके साथ-साथ जो मैंने अदर फैक्ट्स आप लोगों को बताए उन फैक्ट्स पर भी आप लोग डिस्कस करिएगा। निसंदेह जहां पर डिटेल में चर्चा करने की ज़रूरत होगी मैं वहां पर डिटेल में चर्चा करके आप लोगों को बिल्कुल बताऊंगा, और जहां पर हम लोगों को लगता है कि डिटेल में डिस्कस करने की ज़रूरत नहीं वहां पर हम सीधे उत्तर देखेंगे और आगे बढ़ेंगे। अगला लेक्चर कल इसी टाइम पे अपडेट होगा, आप उसको ज़रूर देखिएगा और लेक्चर से बने रहने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को क्लिक कर लीजिए, ताकि जैसे ही हम लोग लेक्चर अपडेट करते हैं तो आपके पास पहले लोग आपका नोटिफिकेशन जो है वो आ जाता है। ठीक है दोस्तों, शुक्रिया बहुत बहुत, मिलते हैं अगले लेक्चर में। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।